हलो माई डिर स्टुडेंट्स वेलकम टू ड्रीम क्लासेश और आज की इस क्लास में आज की स्पेशल क्लास में आप सभी का स्वागत है जल्दी जल्दी से हमारे साथ जुड़ जाईए क्योंकि आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सेलो का समनांतर क्रम शम्हुण जिसको हम कहते कि तीन आरवने ट्व अरन थी जयकूल फी प्रतिरोथ है और इनका जो हैं पोजेट्टिव टर्मिनल को आक पर और निगेटिव टर्मिनल को ठीक है उनको जो है अलग पॉइंट पर लाकर मिला दिया तो पहले हम इसके बारे में लिखेंगे सभी लोग जल्दी-जल्दी से आजए हमारे साज जुड़ जाईए कैसे हो सभी लोग तीन प्रतिरोध है R1, R2, R3 इसको हमने किस तरह से सजाया है समनांतर क्रम में सजाया है और पिछले क्लास में हमने क्या सजाया था इसको स्रेनी क्रम में सजाया था जिससे समान धारा प्रवाइत होती है इस तरह से अपने पढ़ा होगा तो आज हम लोग पढ़ेंगे सेलो का समनांतर क्रम समुहन जिसको हम कहते हैं पार्स क्रम समुहन तो पहले हम चाहेंगे कि इसके बारे में हम थोड़ा सा लिख ले सभी लोग जुड़ गए हमारे साथ सभी का विलकम है एक वर फिट से ड्रीम क्लासेज के आज के इस स्ट्रीमिंग में आज के इस क्लास में और आज हम लोग बहुत स्टरेम टॉपिक बढ़ने वाले calidad सभी सेलो का सम्नांतर क्रम समुहन क कल के क्लास में यह अगले क्लास में हम लोग पढ़ेंगे क्रिछौप कर नीथ दो नीथ होते हैं a दोनों को एक करकर करेंगे तो आज हम लोग लिखते हैं इसके बारे में थोड़ा सा पहले हम इसके बारे में अच्छे से लिख लेते हैं यह सब चीज तो आपने देखा यह काफी बारी सिच को पढ़ा चुका हैं सभी लोग कनेक्ट हो गए चलिए शुरू करते हैं पेन और पर लेके बैठिए और जब भी हम लिखा है तो आप अपने लाइव चैट में नीचे लाइव चैट दिख रहा है ना लाइव चैट में लिखना सुरू करिए हमारे साथ साथ सब लोग लिखेंगे जो बच्चा चाहिए वह अपने पेन और पेपर पर भी लिख सकता है ठीक क्रम शमूहन में सबी सेलो के सबी सेलो के सबी सेलो के पोजेटीव टर्मिनल को एक्स अक्ष पर पोजेटीव टर्मिनल को सबी लोग लिखते चलिए लाइव चैट में लिखना सुरू कर दीजिए ठीक है को एक्स अक्ष पर या एक ही बिंदू पर, ऐसे भी लिख सकते हैं, एक ही बिंदू पर, तथा यह positive terminal है, यह जो terminal है, यह positive है इधर वाला, और इधर वाला मानकर चलिए negative है, एक ही बिंदू पर तथा, निगेटिव टर्मिनल को, वाई अक्च पर अर्थात, दूसरे बिंदू पर, जोड़कर, जोड़कर, परिपत को, पूरा, किया गया है, ठीक है, अच्छा, कल के क्लास में हमने पढ़ा था, कि इलक्ट्रो मोटिफ फोर्स, विद्दूत बहक बल, जिसको हम denote करते हैं, इस E से, ऐसे करके, ठीक है, इसको हम denote करेंगे, ऐसे करके, इसे, यह ही हो गया, E बरावर V प्लस IR, हाँ या ना, सभी लोग बताएंगे, क्या हमने कल इस फॉर्मूले को अच्छे से पढ़ा था, पहले हमने आपको इलक्ट्रो मोटिफ फोर्स के बारे में पढ़ाया था, विद्दूत बहाक बल में पढ़ाया था, और जिसमें हमने सिखा था, E बरावर V प्लस IR, तो सेलो के समनांतर करम शम्मूहन में, सेलो के पोजिटिव टर्मिनल को X अक्छ यानि एक अक्छ पर, तथा निगेटिव टर्मिनल को दूसरे अक्छ यानि Y अक्छ पर हमने जोड़कर परिपत को पूरा किया, यहां तक क्लियर है सभी का, यहां तक सभ पोजिटिव टर्मिनल है कौन सा निगेटिव टर्मिनल है और किस तरह से हमने परिपत को पूरा किया, देखी है, अब हमें कुछ बाते जो हैं, कुछ बाते हमें याद होनी चाहिए, तिके कुछ बाते, बाते इस तरह की है कि पिछली क्लासीज में जो हम पढ़ रहे थे, कि अगर राष्टे समान हो तो धारा के प्रभाई में अंतर नहीं होता है, यानि आई जो है वो हमारा नियत होता है, तो धारा नियत रहती है, लेकिन यहाँ पर देखिए, यहां तो तीन रास्ता है और एक ही बिंदू पर आ रहा है, एक positive terminal जो है वो x x पर और negative terminal जो है वो y x पर आ रहा है तो यहां से तो धारा आई प्रवाइत हो गया लकिन जब रास्ते बदल जाते हैं तो धारा के मान में भी बदलाव हो जाता है इसलिए हमने यहां पर i1, i2 और i3 और यह ठीक है और यह विद्धुत्बा इलेक्ट्रो धारा का मान भी बदल जाएगा और जब धारा का मान बदल जाएगा तो वैसी इस्तिती में विभवांतर वी जो है वो नियत हो जाता है तो यहां पर हमने वी को क्या कर दिया constant कर दिया पिछले क्लास में हमने किसको constant किया था पिछले क्लास में हमने धारा i को नियत किया था हाँ या ना I को नियत किया था लकिन अभी जो है वो क्या नियत हो गया V नियत हो गया क्योंकि I जो है वो रास्ते बदलने से धारा का प्रवाब बदल जाता है I का मान अलग-अलग हो जाता है यहां तक clear है सभी लोग से SCNO सभी लोग live chat में बोलेंगे हाँ या ना सभी का clear है clear है यानि एक चीज़ clear हो गया कि यहाँ से हमें पता चला कि कुछ बाते यह पता चला हमें कि रास्ते बदलने से सभी लोग लिखेंगे I कामान बदल जाएगा I कामान बदल जाएगा और ऐसी स्थिति में दूसरा नमबर में लिखेंगे कि V कामान नियत हो जाएगा ठीक है नियत हो जाएगा से SCNO अगर रास्ते बदल गए तो I धरा कामान बदल जाता है लेकिन V जो है वो नियत हो जाता है तो ऐसे condition में तो हम ऐसे condition में क्या करेंगे न कि आपको यहां पर नियत क्या मिला constant क्या मिला वी नियत मिला तो यह जो formula है इसको हम अच्छे से करते हैं यह जो formula है जो हमें मिला है इसमें पिछले क्लास में सभी लोग ready है आगे एक दम बिल्कुल इस चीज़ को प्रूव करने के लिए यहां से जब वी का मान नियत हो जाता है थोड़ा सा एक चीज़ और पहले कर लेते हैं तो यह आप तुल्ली परिपत तो जानी रहे हो capacitor से यह बाते चल रहे है कि यह इसके सामनांतर तुल्ले होता है यानि यह जो है यहां से i डरावर i1 प्लस i2 प्लस i3 यह यह तीनों मिलकर जितना काम करेंगे यह इसके क्या है तुल्ले है तो हमें क्या प्राप्त हुआ सभी लोग लिखेंगे ऐसे condition में हमें प्राप्त हुआ कि I तुल्ले वरावर I तुल्ले वरावर I1 प्लस I2 प्लस सोरी प्लस बिल्कुल सही है जी I3 हा या ना क्योंकि हमें V नियत हो गया तो हम यहां से I का मान निकालेंगे यह जतना धाराव प्रवाहित कर रहा है यह तीनों मिलकर आई1., आई2 और आई3ों मिलकर जो है», वह इस I के बराबर है तो यह फॉर्मूला हमें यहां से मिल गया नहीं तो अब क्या करेंगे एक एक करकर के मान निकालेंगे सबका I1 का मान निकालेंगे I2 का मान निकालेंगे I3 का मान निकालेंगे तो हम जानते हैं we know that we know that हम क्या जानते हैं सब लोग लिखिए गा लाइव चैट में समझ में आना चाहिए concept clear होना चाहिए ठीक है हम जानते हैं कि electromotive force ए वरावर जो होता है वो है V प्लस I R हाँ या ना V प्लस I R हमें किसकी वैल्यू चाहिए हमें चाहिए I की वैल्यू ठीक है तो हम ऐसे कर सकते हैं कि I R वरावर यह पोजेटिव है इधर आजएगा इसकी वैल्यू हमें सिर्फ चाहिए अगर हमें सिर्फ इसकी वैल्यू चाहि यह तो आई वरावर लिखेंगे ई माइनस वी बटे आर यह गुणा में है इदर भाग में आजाएगा इसको आप ऐसे भी लिख सकते और आप इसको दोनों पूरे पर बटा कर दीजिए जैसे यह यह पूरा पर बटा है ना यह जो आर है यह पूरे पर है तो आप इसको अलग क्लियर है यह नहीं यहां तक कॉंसेट क्लियर हो रहा है नहीं हां चलिए क्लियर है और हमें जो फार्मूला प्राप्त है हमें इस चीज को फाइंड आउट करना है इधर लिख लिए सब लोग क्योंकि उधर पेंज खतम होगा बोर तो फिर इदर मिटाना पड़ेगा हमें पता है कि आए बराबर आइवन प्लस आइस तू प्लस आइस त्री चलिए अब हम सब का वैल्यू निकालते आई कीव निटकालते आईवन कीव ऐल्यू जो हम कहेंगे प्रतं सेल के लिए प्रतंस एल आईर ऑन के लिए I1 के लिए प्रथम सैल R1 हो जाएगा ना जी R1 के लिए एक सेकेंड रुकिएगा प्रथम सैल के लिए इस लिखेंगा डारेक्ट प्रथम सैल के लिए I1 की अगर value निकाले तो I वरावर formula है E बटे R E बटे R minus V बटे R ये formula बना था जी ये जो है ये क्या है ये ही formula पर हम बनाएंगे पूड़ा सबी लोग focus करिए topic पर focus करिए काम देगा आपको ऊपर ऊपर उड़िएगा तो कोई फाइदा नहीं है रटने से कोई काम नहीं चलेगा समझे इस चीज़ को प्रथम सैल के लिए I1 का मान चाहिए तो I1 बराबर होता है E बटे आर माइनस V बटे आर तो ठीक है एक सब्सक्राइद टूखे ठीक है चली आगे बढ़ते है तो प्रथम सैल के लिए I का जो मान है वो E बटे आर माइनस V बटे आर है तो E बटे आर है तो E जो है यहाँ पर क्या है E1 है तो हम लिखेंगे E1 ठीक है E1 माइनस E1 बटे R1 प्रथम सेल के लिए ये प्रथम के लिए हो गया ये जो हो गया ये दूतिय के लिए हो गया और ये जो हो गया ये तृतिय के लिए हो गया ठीक है एती रित्य के लिए है तो प्रथम सेल के लिए E की value यिवन है और R की value R1 है तो E1 बटे r1 stinky शामी कर नेक कै अब क्या कहेंगे लिखेंगे यहां पर central financeби ratio ? I2 का जो मान होगा वो होगा E2 बटे R2 माइनस V बटे R2 क्योंकि देखिए V जो है वो यह तो नियत है सब जगा कॉंस्टेंट है तो दूतिये शैल है तू हम लिखेंगे E2 बटे R2 माइनस V बटे R2 सामी करम दो कहेंगे तृतिये शैल है तू तृतिये शैल है तू यह तृतिये शैल के लिए I3 का जो मान होगा ठीक है तृतिये शैल है तू I3 का जो मान होगा वो हमारा होगा E3 बटे R3 माइनस V बटे R3 ठीक है E3 क्लियर है यहां तक तृतिये शैल है तू E3 बटे R3 माइनस V बटे R3 ठीक है यानि E1 E2 E3 R1 R2 R3 ये तीनों चेंज होगा ये समीकरन तीन हो गया ठीक है अब कहिए असर V क्यों नहीं चेंज हो क्यों V तो हमारा constant है नियत है अब कहेंगे तुल्ले परिपत के लिए अब देखें V तुल्ले के लिए लेंगे न उसारी E2 तुल्ले जोरी 1 सब्सक्राइब इसले बटे R2 माइनस V बटे R2 क्योंकि शिर्पिशिटर में अलग फॉर्मुला था करेंट इलक्रिक्रिसिटी में अलग फॉर्मुला था जब हम इसका परतिरोधों का समनांतर क्रम्शमोन चुमुन तो यहां पर सेल वाला में तीनों का तीनों का अलग-अलग कंडिशन है अलग-अलग तरीका है बनाने का ठीक है तुरतिय परिपत है तुर आई का जमान होगा वह इतुल्ले बटे आर्टुले बडाबर वी माइनस आर्टुले यहां तक सब लोग क्लियर कर लीजे बहुत लगों और ज़लुड़नीस कैसे वश्हाइं जलदी से सकता हम एच करेंगे पासितारां को चाहने यहां तक clear है सभी का concept clear है यहां से यहां तक आप सभी का चली अब हम क्या गरते इधर मिटाते हैं ठीक है हमें पता है we know that हम जानते हैं कि सभी लोग लिखेंगे सब लोग लाइव चैट में लिखते हो बहुत काम आएगा copy में या तो live chat में ठीक है i विरावर हमें पता है कि i1 i तुल्ल बरावर i1 प्लस i2 प्लस i3 ठीक है i1 i तुल्ल बरावर i1 प्लस i2 प्लस i3 अब हम क्या करेंगे सब के मान को यहां पर रख देंगे बस और कुछ नहीं करना है हमें i1 का जो मान है i2 का मान है e2 बटे r2 e2 बटे r2 minus v2 बटे r2 यह इसकी value इसको हमने यहाँ पर put कर दिया बराबर i1 की जो value है वो i1 की value है इसको मिटा देते हैं ने तो फिर हो नहीं पाएगा पूरा i1 की जो value है वो e1 minus r1 मनने v बटे r1 ठीक है पलस i2 की जो value है वो है e2 बटे r2 minus v बटे r2 पलस i3 की जो value है वो है e3 बटे r3 minus v बटे r3 clear है यहाँ तक अब हम क्या करेंगे यहाँ तक concept clear है सभी लोग को say st no सभी लोग बताएंगे हाँ या ना चलिए आगे बढ़ते हैं clear है ना यहाँ तक concept clear होना चाहिए समझ में आना चाहिए कि concept समझ में आना चाहिए पढ़ाना कोई बड़ी बात नहीं है समझाना बहुत बड़ी बात है तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ से क्या करेंगे यहाँ से क्या करेंगे सब को जोड़ देते पहले इसको जोड़ देते हम लोग यह जोड़ देते यह जोड़ देते और यह जोड़ देते हैं ठीक है वी वाले को बाद में जोड़ देंगे तो हम लिख सकते हैं कि या E1 E2 Plus E3 क्यूंकि सारा एक जात है अब बटे R1 Plus R2 Plus R3 हां या ना R1 Plus R2 Plus R3 इसको ऐसे कर सकते हैं सब को जो है हमने क्या कर दिया जोड़ दिया E1 Plus E2 Plus E3 और बटे R1 Plus R2 Plus R3 नहीं तो आप ऐसे कर सकते हो तो नहीं ऐसे नहीं कर सकते हैं, गड़बर जाएगा फिर 8 सकते हैं, थोड़ा सा रुख जाओ, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, इसको जोड़ देते हैं, तो हम कहेंगे E1 बटे R1 प्लस E2 बटे R2 प्लस E3 बटे R3, और यहाँ पर भी निगेटिव है, यहाँ पर भी निगेट है, तो यहाँ लिखेंगे 1 बटे R1, माइनस 1 बटे R2, ठीक है, और यहाँ तक क्लियर है न, एक सेकंड देख लेते हैं, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है, एक सेकंड, पॉजेटिव करेंगे, एक सेकंड, छोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है कहीं पे पेपर में, चलिए, बड़ दिया हमने, इसको लिख दिया हमने, इसको लिख दिया, अब इसको लिख देंगे, माइनस V बटे R1, माइनस V बटे R2, माइनस V बटे R3, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, कि E तुल बटे R तुल, माइनस V बटे R तुल बराबर, अब हम क्या करेंगे, कि इसको रहने दीजे, E1 ब्ट आरऒन प्लस E2 ब्टए R2 धूस E3 ब्ट R3 को रहने देंगे, यहां से हम common निकाल लेते है minus V, तो अगर V हमने common निकाल दिया, तो 1 ब्ट आरऒन अभ यहां पे plus करेंगे तब तो plus क्योंकि common minus है, तो यहां plus करेंगे, यहां पे plus करेंगे तब तो प्लस माइनस यहाँ पर माइनस होगा 1 वटे R2 और प्लस 1 वटे R3 यहाँ तक समझ में आया concept सभी लोग यहाँ तक पहले लिखेंगे हाँ यहाँ ना सभी लोग live chat में comment करेंगे यहाँ तक live chat में सभी लोग comment करेंगे समझ में आया नहीं है that tip three-k predictive कि जल्दी जलदी सभी लोग लाइब चैट में कमेंट करिए क्या最 अए-टायराना कि चली और बढ़ते स्टेउयाuben यह ऊपने यह तक कान्सेब्ट मिले हैं जो तरीका हमें प्राप्त हुआ है वो किस आधार पर हैं कहां तक चलेंगे आपको नहीं लग रहे हैं कि आप अच्छे से समझना कि इतुल बटे आर तुल की जो वैल्यू है वो ऑटे प्लस ए टू प्लस ए थ्री और और रञ प्लस ऀर टो प्लस और थी इसको दिनोड कर रहा है स्वी इ और रचे बटे और 황म्न्ट बारट की वैल्यू है यह इसके value के बरावर क्योंकि V से भी cancel हो जाएगा ठीक है वी से भी या तो नहीं भी cancel करेंगे कोई दिक्कत नहीं है by mistake अगर छोड़ दीजिए इसको ठीक है तो आप इसको common में लीजिए ठीक है सिर्फ इसको common में लीजिए तो क्या यह इसकी value है हाँ याना concept के लिए रोना चाहिए यह बिलकुल देखिए यह इसकी value है यानि यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि E तुले E तुले बटे R तुले बरावर जो होगा E1 बटे R1 पलस E2 बटे R2 पलस E3 बटे R3 ठीक है यह हमारा एक formula यह हमारा यहाँ से निकला यहाँ पर कहेंगे कि 1 वटे एक निकलेगा हमें 1 वटे R तुले बरावर 1 वटे R1 पलस 1 वटे R2 पलस 1 वटे R3 ठीक है यह दो concept हमारे यहाँ से निकले यहां से इस formula से में क्या-क्या निकला क्योंकि वी तो यहां पे दोनों जागा common है तो 1 वटे आर तुल बराबर 1 वटे आर 1 प्लस 1 वटे र 2 प्लस 1 वटे र 3 और यह इसके बराबर है और यह इसके बराबर है बिल्कुल दिख रहा है आपको concept में clear नहीं तो यहां से हमने लिखा कि तुल्ल वटे र 2 वराबर ईवन वटे र 1 प्लस 1 2 वटे र 3 वटे र 3 चीक है क्लियर है यहां तक हा या ना सभी लोग बोलेंगे concept क्लियर है कि चल्लों क्लियर है बिल्कुल यह दो टॉपिक हमारे क्लियर अब हम यहां से कुछ फॉर्मूलाज लिखेंगे कि आइमिन कुछ बाते यहां पर जो लिखेंगे वह जरूरी है हम यहां पर लिखेंगे कि अगर यहां पर एक टॉपिक हम लिखते हैं कि अगर अगर इंपोर्टेंट है जी पूछेगा आपसे फॉर्मूला बगेरा पूछ सकता है अगर एन से लोग को समनांतरक्रब में जोडे यानि पार्सक्रब में जोडे ठीक हैं तो क्या होगा तो अगर हम एन से लोग को समनांतरकर allá जोड़ेंगे तो ए तुल बटे आर तुल जो होगा वो हमारा होगा इस तरह से बनेगा कंढिशनस का E1 बटे R1 पलस E2 बटे R2 पलस E3 बटे R3 dot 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 E3 बटे R3 dot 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 यह हमारा कहां तक चला जाएगा एक सेकेंड थोड़ा सा चिक्क है एक सेकेंड एक सेकेंड लाइटिंग है सही आपको समझ में आ रहा है है कॉंसेप्ट के लिए चलिए तो यह हमारा चला जाएगा sorry यह हमारा चला जाएगा dot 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 E1 बटे Rn तक ठीक है एक की वैली जो भी हो infinitive ठीक है और अगर यही यहां पर आजएगा 1 बटे R2 लिवरावर जो हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा यह कब जब N सैलो को समनांतर क्रम में जोडेंगे तब ठीक है तो वन बटे R2 लिवरावर वन बटे R1 बटे R2 बटे R3 डॉट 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 वन बटे Rn तक चला जाएगा ठीक है तो यह कुछ कंडिशन्स थे और काफी क्लास था अज भी हमारा समझ में बिल्कुल आया होगा ठीक है और बिल्कुल ड्रीम क्लास का लटनिंग डाउनलोड करके वहां से कंप्लीट कोर्स जोइन करिए काफी कम समय बच रहा है आपके एक्जाम में और कम समय में आप बहुत कुछ उहां से पढ़ सकते हो बहुत कुछ चीख सकते हो अगर क्लासे जोइन करते हो हिंदी और इंग्लीज का भी बैचा स्टार्ट हो गया है, साथ में बच्चे स्टूदेंट से आपके फ्रेंड या कुछ भी तो वहाँ पर क्लासे जोइन कर सकते हैं, कंप्लीट को जोइन कर सकते हैं, साथ में हर एक कोर्स में आपको टेस्ट सरी हैंडित नोट लिए जा रहा जो हमारा होता है, प्रथम उसको क्या कह सकते हैं, टर्मिनल को एक्स अच में जोड़ दिया और एक ही बिंदू पर एक्स अक्ष पे जोड़ दिया, और दूसरे टर्मिनल जो निगेटिव टर्मिनल है, पॉजेटिव टर्मिनल को एक्स अक्ष पे और निगेटिव टर्मिन काफी हैं समझेजिए सीज को बाबाइ टेकर गुड़नाइट सुद्रीम